कि मानो कान की समशना理 करीज का ता है ऑगर कोच्छन पता नहीं है ता ह्या हमसे पता हैं लो इसके अंदर मत देख we होगा फिर उसके अंदर अंता करना होगा तो और इसका एंसर दिखते हैं ता कि आपको समय पढ़ने पर लिखने में कोई परिशानी ना है कि आपको पूरी अच्छी तरह से समझ में आएगा कि जब किसी परकार की दोनी हमारे खान में परविश करती है तो इसमें हमें कि शरब्य सन्वेदन होता है मानव काण की रचना को मैं मनुवाइगा गुरुने शुविदा के द्रिश्टी कोण से निमनां कि तीन बागों में बाता है बायकरन यानि आउटर येर मद्दे करन मिडेल येर और अंता करन इनर येर कि पायकरन अफ्यकरन करन करना हिस साहे इसे वाहर में 200 यानि ऑठोरी यानि दोनम कवर्ण निमनां केन्द पहले here पीना का वाहर रहता है ऊपर नीचे क्यों पतला होते हुए गोलाखार होता है सदारन जैने कि ये जो जा क्याम क्या है पीना कि सार्म नर्थ में उसे कान का जाता है पीना की मुख्यकर दौनी तरंगों को जमा करके उसे कान के नली में बेजना होता है प्रण्थ ऐसा देखा गया है कि इसके नुपस्तितिव में भी दौनी तरंग आसानी से कान के नली में परवेश कर जाती है इसका मतलब यह हु में में मोर्सजाद हैं को नरे तरंगे जुरा व्येह सब्राइने द्रंगे जो पीना द्रबार में इस जब करन देते तर्य अकिते हैं कि फेना की नलीं द॥े हिए है और करन पड़ा से मद्दे करने की सुर्वात हो जाती हantee कि मद्देकार्न मद्देकार्न की सुर्वात करनपर से होती है मद्देकार्न एक छोटी से जगह हे है जो हवा से बरिख रहती होगं में बरी जगह को करन कोटर को टाइप यूठंधית का आ जाता है इसमें पट श्ट से सट्टी जिल् censay पर रहता हुआ होता है जिसे कि जब दोनेत रंगिकान के जिली को प्रकमपित करती है तो इस्त Correct And जब अंती महरीत थरकाप प्रकमपित होती है तो प्रकमपन अपने आप हैं अंड़कार खिड़िये के मद्यम में अमत्रिकरण में परवेश कर जाता है, मद्य करने एक विच्छेस नली भी होती है, जिसे करन खंठन नली भी कहा जाता है, या नली मद्य करन इसे करन तक जाती है, इसका मुख्य कारे करन पदी को तिवर दोनी, तो रंगों के अगात से बचाना होता है, बहुत तिवर आवाज होने पर कान के अंदर प्रकंपन नली इसके सारे करन तक चला जाता है, और मुझ से बाहर आ जाता है, यदि या नली नहीं होती तो करन फट तेज आवाज से फट सकता है, तीसरा है, अंतह करन, अंतह करन में इस रब्य संवेदन की करहा को सिखाएं, यानि रिप्टर से स्पाई जाती है, अंतह करन की क्रियाओं को ठीक से समझने के लिए इसके बनावट को दो बागों में बटा जा सकता है, अर्द बृतकार नली तथा कोकिल्या तथा करनावत इन दोनों का वर्णन निमनांके था, अर्द बृतकार नलीका, जब व्यक्ति किसी दोनी को सुनने की कोशिस करता है, तो उसके शरीर की एक विशेश मुद्रा की जवरत होती है, अर्द बृतकार नलीका वैसे मुद्रा बनाए रखने में मदद करती है, या तो अर्द बृतकार नलीका या दिप तरल पदार्थ बढ़ा होता है यदि इस तरल पदार्थ में किसी तरह की गति उत्पन होती है तो व्यक्ति का सारिक संतुलनस्ठ हो जाता है और लड़कर नाने लगता है कि इसमें दूसरा एक उकिल्य को यह अंतकरन का सबसे मुख्य बाग है क्योंकि इसी में सरब्राइग को सिखाएं होती है देखने में को किल्य का का संख या गोंगे की तरह दिखाई देता है धाई चकर लिए हुए इसके विदर तिन नलिकाएं होती है जो एक दूसरे से जीली द्वारा अलग होती है इवे तिन नलिकाएं हैं वेस्टी व्यूलर नलिका कोकिलियर नलिका तथा टिमपैकनिक नलिका इन नलिकाओं में तरल पदार्थ बरा हुआ होता है जैसा कि आप चीतर में देख रहे हैं वेस्टीबुलर नलिकाओं में अनकार नलिका खिड़की की दूसरी और होती है जो कोकिलियर के शिर्स तक चलिया देश्ट से टैम्न टिम्पैनिक नलिका सूरी हो जाती है कुकलियर नलिका तथा टिम्पैनिक नलिका के विच एक जिली होती है जिसे वेसिलर जिली कहते हैं इस वेसिलर जिली पर आरगन अफ कोर्टी होती है जिसे सेवार के गास के समान पतले-पतले पोशिकाएं होती है जब दोनी तरण के अंड़कार खिड़की में प्रकंपन उथपन करती है तुbach वेस्टिविलर नडिका के तरह तरल पधार्थ में हल्चल उथपन होने लगती है जिसें टिंपनीक नली तरल पधार्थ में भी हल्चल होती है सब्सक्राइब द्वारा मस्तिक्स में पहुंचते हैं सर्वन संवेदन होता है सब्सक्राइब जटिल सुनने की परकिरिया में कई चरण संपन होती है द्वानी तरंगों को संग्राइद कर पहुंचता है सब्सक्राइब द्वानी के त्यूरता को बढ़ा देता है तथा अंतक करन की पेश कोशिका यम श्रोमण थंत्री का अवेग उत्पन कर उसे मस्तिक्स में बेज जता है जिससे सर्वन संवेदन उत्पन होता है मानौकर्ण सिर्फ 20 हर्ट से लेकर 2000 हर्ट की द्वानी को ही सुन सकता है द्वानी तरंग के त्यूरता इस सीमा के बाहर होने पर मानौकर्ण द्वारा उसका कोई सरव्य संवेदन नहीं होता है